हेलो फ्रेंड से कौक्ति स्वागत आपका लोगाउट एकडमी चैनल पार तो दोस्तों आज की जो न्यूज है वह है उत्राखंड ओपन एणिवस्टी से सम्मन्दित यानि की उत्राखंड मुक्त विश्विद्याले से सम्मन्दित तो दोस्तों उत्राखंड ओपन इणिवस्टी ने विंटर सेशन के एसाइ मेंन्द की जो डेट से वह जारी कर दिया है यानि कि सीदकाल इन सत्र दोजार बीस एक्पिस के एसाइमेंट्स की जो डेट से वह आ चुकी है इसका पूर जो शेडियूल है वो उत्राखंड ओपन के द्वारा जारी कर दिया गया है तो कई सारे स्टुडेंट्स winter session assignments के बारे में लगातार पूछ रहे थे message कर रहे थे comments कर रहे थे तो winter session की assignments की dates है वो आ चुकी है तो किन-किन के assignments होने हैं कब से assignments शुरू होंगे कैसे आपको assignments देने हैं तो सारा कुछ हम जाने के इस वीडियो में तो सारी जानकारी में आपको देने वाला हूँ आज की वीडियो में तो वीडियो को शुरू से लास्ट जरूर देखे जिससे कि आप कोई भी step मिस न कर पाए ठीक तो सबसे पहले बात करते हैं हम दोस्तों assignments की ठीक तो assignments का जो schedule है वो जारी कर दिया गया है उत्राखण Open Invest की द्वारा और schedule आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर उसके आप देख रहे हैं लिखा हुआ है उत्राखण मुक्त विश्यविद्याले हलद्वानी और यह जो schedule इन्होंने दिया है डे विवरण निम्नवत है लिंक दिनान 17 नौंबर से 30 नौंबर तक 24 गंटे उपलब्द रहेगा ठीक तो यहां पर सबसे पहले बात करते हैं कि Assignments की डेट्स क्या है तो Assignments की डेट्स यहां पर दे रखी है 17 नौंबर से 30 नौंबर तक ठीक काफी कम समय दिया गया है और इस स Assignments होंगे 17 नौंबर से यह केवल होंगे आपके समेश्टर वालों के जिनका भी समेश्टर परणाली है समेश्टर है और वो विंटर सेशन के स्टुटेंट्स हैं केवल उनहीं के Assignments होंगे बाकि जो जिन्होंने ELE प्रोग्राम में एडविशन लिया है और उनका विंटर सेशन हैं उनके Assignments अभी नहीं होंगे पहले समेश्टर वालों के होंगे उसके बाद होंगे ELE वालों के जैसे इससे पहले जो Assignments होए थे आपके समर सेशन वालों के उसमें भी पहले समेश्टर वालों के होए थे उसके बाद जिनका ELE प्रोग्राम था उनके होए थे तो इसी तरह इस बार भी होगा शीत कालीन सत्र यान की विंटर सेशन समेश्टर वालों के ही असाइमेंट सोंगे 17 से 30 नौबर तक ठीक और नीचे यहां पर शेडूल दिया हुआ है यहां पर अब देख रहे हैं प्रोग्राम कोड लिखा है और उसके आगे समेश्टर लिखा वाले है और टाइम इनको दिया है 17 नौबर से 30 नौबर के बीच तो आप देख लिजिए program code यह सारे यहां पे लिखे हुए है अगर आपका इतना से कोई भी program code है तो देख लिजए आपके semester में हो 17 से 30 तौंबर के बीच assignments के वल किसके होंगे semester वालों के early वालों के अभी नहीं होंगे 17 से चाहिए 30 तक चलेंगे summer session वालों के उसमें क्या गया था जिसे BBA वाले हैं या BCom वाले हैं ठीक उनको एक time दिया था एक उनका एक time period था कि उनको इतने time से लेकर इतने time तक assignment करना है इतना उनको time दिया गया था लेकिन इस बार जो assignments हैं, इसमें सभी प्रोग्रामों के assignments उत्राखन Open University ने एक साथ दे दिये हैं, जित्ते भी आप program यहां देख रहे हैं, इन सभी प्रोग्रामों के assignments एक साथ होंगे, और कि इन सभी को अपने assignments 17 से 30 नवम्मर के बीच जमा करने हो, ठिक, बागी कुछ notes के रूप में, उत्राखन Open University ने यहां पे कुछ कहा गया है, वो भी जा हम देख लेते हैं, तो notes के बागा, इसमें कहा गया है, सबसे पहला point कहा गया है, कि वर्तमान में सत्री कारिय, online प्रिक्षा केवल, सीथ कालिन सत्री 2020-21 समेश्टर पढ़ाली के चात्रों के लिए ही होंगी, ठिक, तो यह जो 17 नॉवंबर से होंगे, आपके assignments, वो online होंगे, पहली बार तो यह सपस्ट है कि online होंगे, online assignments exam होंगे, जैसे 20-20 question आपको दिये गए थे, summer session वालों के assignments दिये हैं, ठिक, तो उसी तरह से भी इस बार भी होंगे, winter session वालों के online होंगे, और cable semester वालों के होंगे, यह assignments, ठिक, उसके बाद दूसरा यहां पर का गया है point कि चात्र उपर दिये गए तिथिवा विशय के अनुसार, www.uou.ac.in पर ही, learn online माध्यम से सत्रिकारों के वस्तुनिष्ट प्रशनों को हल करेंगे, ठिक, तो schedule आपने देख लिया होगा, और schedule में जो date आपको दी गई है, और जो भी आपका program code है, और जो भी आपका semester है, ठिक, तो आपको अपने assignments करने होंगे online, उसके बाद तीसरा point यहां पर का गया है, परिक्षार्थियों द्वारा एक विशे है तो दो परियास, यानि कि two attempts only में सत्रिकार को हल किया जा सकता है, जिस परियास के अंक अधिक होंगे, वे अंक की ही परिक्षाथी को प्राप्त होंगे, ठिक, तो वैसी यहां पर है, जैसे summer session में था, कि दो attempt आपको मिलेंगे, दो परियास आप कर सकते हैं, और दोनों परियासों में, जिस परियास में आपके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे, जो भी attempt में आपके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे, उतनी नंबर को आपको दिये जाएगा, यानि कि वही नंबर आपके assignments के भी रहेंगे तो दोस्तों विंटर सेशन 2020-21 के जो भी स्टुनेंट से उनकी असाइमेट्स की जो डेट से वह आ चुकी है प्रोग्राम कोड आप यहां पर देख रहे हैं वह लिखे हुए हैं सभी के प्रोग्राम कोड और उनके सामने उनके समस्टर भी लिखे हुए हैं तो आप देख लीजिएगा यह जो प्रोग्राम कोड हैं और यह समस्टर आप देख रहे हैं यह पूरा शीडियूल मैं आपको दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है वहां पर दे दूंगा इसको बाकि आप हमारे फेस्बुक पेस से जुड़िए यह फेस्बुक पेस का नाम है लोग आउट अकेडमी तो वहां पर भी आपको यह मिल जाएगा साथ यह अगर आप कि हमें टेलिग्राम पर फॉलो करते हैं तो टेलिग्राम का लिंक भी वांपर दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां पर भी मैं इसको दे दूंगा यह शीडियूल वहां पर भी मैं अफ्लोड कर दूँगा और साथ अगर दोस्तों आप इस्टाग्राम पर भी है तो आप हम इस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं नीचे उसका भी लिंक दिया हुआ है तो सभी जगह आपको यह मिल जाएगा आपका यह शीडियूल है ठीक है अभी ऑफसल साइट पर अप्लोड नहीं हुआ है यह जो यह शीडियूल है कुछ दिनों में यान कि कल या परसू तक देखे कल भी नहीं होगा परसू भी नहीं होगा क्योंकि दो दिन चुट्टी है तो मंडे साइट यह अप्लोड हो जाएगा और देखिए यह जो डेट्स है यह डेट्स अभी फिक्स नहीं है क्योंकि 17-30 का जो टाइम होता है बहुत कम होता है ठीक और पर साइट चलेगी ही नहीं ठीक साइट क्रेश कर सकती है तो क्या पता इनको डिवाइड भी करा जाए ठीक कुछ प्रोग्रामों को एक लिमिट टाइम दिया जाए गिस टाइम प्रेट के अंदर आपको असाइमेंट समिट करने है ठीक तो मंडे को यह जो शेडियूल है व जी वाले हो गये ठीक है तो जैसे मट डूग्राना ठीक भी आपके ऑपके महिस सको प्रेज्ट लिकार माई सभाइं करना इंडिन से बाइन जिल्णिक 2 डिकिोड प्रेट के खर्यारों-द्रॉबश्तिकर, और वहिए आप देडिक है यह फॉद्रा Eleso, और आगर आपको कुछ भी पूछना है कुछ भी आपकी क्योरी है तो comment box पे आप comment करके पूछ सकते हैं यह अभी final dates नहीं है मैं यह मानके चलता हूँ लेकिन अपन इस जारी करी है तो कुछ समझ के करी होगी लेकिन यह भी final नहीं हुई है क्योंकि अगर assignments अगर आप दे रहे हैं तो कम स साइट पार इसको 10 से 15 दिन पहले upload कर देना चाहिए जिससे कि students अपनी त्यारी कर सके prepare हो सके assignments के लिए आप देखिए आज 13 तारीक हो गई दो दिन चुटी है 15 अगर 15 16 को भी upload करते तो 17 से assignments शुरू हो जाएंगे तो ऐसे में यह जो assignments हैं वो एकदम से जब सुरू होंगे त किसे को पता भी नीचे लेगा क्या है बाकी दोस्तों assignments कैसे सब्मिट करने हैं क्या process assignment करने का उस पर सारी वीडियो मैंने बनाई हुई है नीचे description बॉक में सभी video का link दिया हुआ कैसे आपको assignments देने है क्या क्या process step by step मैंने सब कुछ बताया हुआ है अगर assignment 17 से भी सुरू हो आप हमें telegram या Instagram पर follow करें वहां भी आप comments कर सकते हैं Facebook पर फॉलो करें Facebook पेज है logout के के नाम से उस पर भी आप हमसे पूछ सकते हैं तो सारे जगह से आप अपने जो भी query हैं जो भी question है उसका answer प्राप्त कर सकते हैं बागी दोस्तों कोई भी और update हो इससे संबन दे तो मैं आपको जुरूर बताऊंगा तो दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा है इस सगी पता चल सके उत्राखंड ओपरवेट करें शेयर करिए सभी अपने दोस्तों के सांद जो भी उत्राखंड ओपरवेश्टी के लोग हैं उनसे आप शेयर कर बागी दोस्तों चैनल पर नए हैं पहली बार विजिट कर रहे हैं पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा क्योंकि यह जो चैनल है वो आपके लिए काफी फाइदेमन साबित हो सकता है क्योंकि उसमें एजुगेशन से संब बन्धीत है, वो आपको इस चैनल पर मिल जाता है, तो दोस्तो चैनल को ससक्राइब जरू कर लें, साथ मीपने बेल आईकन है îसको भी परेस कर लें, जिससे की आने वाली जो वीडियो है, उसका पता आपको सबसे पहले चल सके, तो दोस्तों आज किस वीडियो में इतना ही थैंक्यू, थैंक्यू for watching